यहां हमारे पास क्या है, एक न्यूट्रल बॉडी है, यानी कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और नंबर ऑफ प्रोटॉन्स बराबर हैं इस न्यूट्रल बॉडी में। अब हमें अगर इसे चार्ज करना है तो हम इसे कैसे चार्ज कर सकते हैं? बहुत सारे तरीके हैं, उनमें से इंडक्शन भी है। तो अगर हम इसे इंडक्शन से चार्ज करना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा? तो यहां हमने एक नेगेटिवली चार्ज बॉडी को इसके पास रखा बिना टच किए, और उससे क्या हुआ, उससे सारे नेगेटिव चार्ज यानी इलेक्ट्रॉन्स दूसरी तरफ चले गए। तो नेगेटिव चार्जेस दूसरी तरफ चले गए, इस तरफ से पॉजिटिव चार्ज रह गया। तो ये एंड यानी एंड ए पॉजिटिवली चार्ज हो गया और एंड बी नेगेटिवली चार्ज हो गया। अब यहां तक तो हम जानते हैं कि इंडक्शन में यही होता है, पर जैसे ही हम इस चार्ज बॉडी को यहां से हटा लेंगे तो क्या ये न्यूट्रल बॉडी फिर भी चार्ज रहेगी? वो चार्ज नहीं रहेगी, तो वापस से वो न्यूट्रल हो जाएगी। अगर हमें इस बॉडी को चार्ज ही रखना हो तो क्या करना पड़ेगा? यानी कि इंडक्शन से हम इस बॉडी को परमानेंटली अगर चार्ज करना चाहें तो वो कैसे कर सकते हैं? उसके लिए हमें एक और चीज की सहायता लेनी पड़ेगी या हेल्प लेना पड़ेगा, वो है अर्थिंग का। तो पहले हम समझ लेते हैं कि यहां पे हो क्या रहा है इंडक्शन की वजह से। इंडक्शन की वजह से यहां पर क्या होता है, यहां पर इस तरफ हमारे पास बाउंड चार्जेस हैं, यानी कि ये चार्जेस अपनी जगह पर फिक्स्ड हैं। तो यहां पर हमारे पास क्या है, पॉजिटिवली चार्ज एंड है ये, बिकॉज यहां पे इलेक्ट्रॉन्स की कमी है, और ये जो इलेक्ट्रॉन्स या नेगेटिव चार्ज हैं वो रिपेल हो गए हैं, इसकी वजह से वो दूसरी तरफ चले गए हैं। ये है फ्री चार्जेस, यानी कि ये फ्री टू मूव हैं, ये इजीली मूव हो सकते हैं। जब भी हम इसको हटाएंगे तो ये वापस मूव होके रीडिस्ट्रीब्यूट हो सकते हैं। तो ये फ्री वाला पार्ट है, ये बाउंड वाला पार्ट है। तो अब हमें अगर इस चीज को चार्ज करना है तो हम इस फ्री वाले पार्ट को चेंज कर सकते हैं। बाउंड वाला पार्ट तो वैसे ही रहेगा, वो अपनी जगह पे फिक्स्ड है। तो क्या करते हैं हम, हम अब इस पोजीशन में अर्थिंग यानी अर्थ से इसे कनेक्ट कर देते हैं एंड बी को। जब हम एंड बी को अर्थ से कनेक्ट करते हैं तो क्या होता है, एंड बी नेगेटिवली चार्ज था, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स यहां जमा थे। जैसे ही अर्थ से कनेक्ट हुआ तो अर्थ ने क्या किया, वो सारे एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स जो एक तरफ ज्यादा थे उन्हें एक्सेप्ट कर लिया, तो इलेक्ट्रॉन्स अर्थ की तरफ ट्रांसफर हो गए। और जब इलेक्ट्रॉन्स अर्थ की तरफ ट्रांसफर हो गए तो टोटल में क्या हुआ, टोटल में तो ये न्यूट्रल ही था, अब इसमें से इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो गई, यानी ये क्या हो गया, पॉजिटिवली चार्ज्ड। और अब हम जब इस नेगेटिव रॉड को वहां से हटा लेंगे तो भी ये पॉजिटिवली चार्ज ही रहेगा, क्योंकि इसके अंदर कोई इलेक्ट्रॉन तो आ नहीं रहा। तो अब परमानेंटली ये चार्ज इसके अंदर रह गया। तो जब हम ये रॉड हटा लेंगे तो भी ये पॉजिटिवली चार्ज ही रहेगी ये बॉडी। और इसमें इंपॉर्टेंट है कि जब हमने ये हटाया तब हम अर्थिंग भी हटा दें, क्योंकि अर्थिंग से वापस इलेक्ट्रॉन यहाँ आ सकते हैं। तो हमने क्या किया, पहले इलेक्ट्रॉन्स को अलाउ किया बाहर जाने के लिए। जब वो बाहर चले गए हमने अर्थिंग हटा ली और फिर रॉड भी हटा ली, और अंदर में क्या रह गया, सिर्फ पॉजिटिव चार्ज रह गया। इसके अंदर नेगेटिव चार्ज आने का कोई रास्ता हमने नहीं छोड़ा और फिर पॉजिटिवली चार्ज ही रह जाएगी ये बॉडी। तो इस प्रोसेस से हमारे पास एक पॉजिटिवली चार्ज बॉडी रह गई, वो है ए बी। तो अब हमारे पास जो कंडक्टर ए बी है वो पॉजिटिवली चार्ज्ड है। तो इसे हमने पॉजिटिवली चार्ज किया अर्थिंग के हेल्प से और इंडक्शन के हेल्प से। तो इंडक्शन के हेल्प से हमने चार्जेस को सेपरेट किया और फिर अर्थिंग के हेल्प से नेगेटिव चार्जेस को बाहर निकाल लिया और हमें पॉजिटिवली चार्ज बॉडी मिल गई। अब फिर से हम एक न्यूट्रल बॉडी लेते हैं और इस बार अगर हमें इसे नेगेटिवली चार्ज करना हो, पिछली बार हमने देखा कि हमने उस बॉडी को पॉजिटिवली चार्ज किया, पर अगर हमें इसे नेगेटिवली चार्ज करना हो तो हम क्या कर सकते हैं। तो इस बार हम इस न्यूट्रल बॉडी के पास में एक पॉजिटिवली चार्ज रॉड लाएँगे। फिर से इंडक्शन के प्रोसेस की वजह से जो नेगेटिव चार्ज है वो इस तरफ आ जाएगी एंड ए की तरफ, क्योंकि नेगेटिव चार्ज इस पॉजिटिव रॉड से अट्रैक्ट होगी, और जो एंड बी है वहाँ पे ज्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स वहाँ से इधर आ गए हैं, वहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की शॉर्टेज है। तो हमारे पास एंड ए है जो नेगेटिवली चार्ज है और एंड बी है जो पॉजिटिवली चार्ज है। तो अब हमारे पास क्या है, हमारे पास इस तरफ नेगेटिव चार्ज है जो यूँ तो फ्रीली मूव हो सकता है, पर इस केस में इस पॉजिटिव रॉड की वजह से वो यहाँ पर बाउंड हो गया है। तो ये अट्रैक्ट होके यहाँ पर बाउंड हो गया है और पॉजिटिव चार्ज जो है वो तो वैसे भी कहीं फ्लो नहीं होता। तो एक एंड में हमारे पास पॉजिटिव चार्ज है और एक एंड में नेगेटिव चार्ज है, जो नेगेटिव चार्ज भी फिलहाल बाउंड है इस रॉड की वजह से। अब अगर हम यहाँ पर अर्थिंग करते हैं, यानी अर्थ से एंड बी को कनेक्ट करते हैं, तो क्या होगा, ये जो एंड बी था वो बहुत स्ट्रांगली पॉजिटिवली चार्ज था, उसकी वजह से क्या हुआ, अर्थ ने कुछ इलेक्ट्रॉन सप्लाई कर दिए ताकि वो न्यूट्रल बन जाए, तो एंड बी न्यूट्रल हो गया। लेकिन एंड ए पे ऑलरेडी हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स एक्स्ट्रा थे जो बाउंड थे, तो हमारे पास टोटल में इस बॉडी में क्या हुआ, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ गए, है ना। तो जब टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ जाएँगे तो ये बॉडी नेगेटिवली चार्ज हो गई। अब हमने अर्थ का कनेक्शन हटा दिया और फिर हमने वो रॉड भी हटा दी। अब क्या रह गया इस बॉडी में, ज्यादा नेगेटिव चार्ज और कम पॉजिटिव चार्ज। तो टोटल में ये बॉडी क्या हो गई, नेगेटिवली चार्ज हो गई। तो हमने क्या किया, इंडक्शन और अर्थिंग के हेल्प से इसे चार्ज कर दिया।
तो हमारे पास अब जो बॉडी है वो नेगेटिवली चार्ज बॉडी है, और ये हुआ क्योंकि हमने पहले चार्ज सेपरेशन किया, फिर हमने अर्थिंग किया, जिससे एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स इस बॉडी में आ गए और ये बॉडी टोटल में नेगेटिवली चार्ज हो गई। तो किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर हमें इंडक्शन के थ्रू चार्ज करना है तो इंडक्शन से हम सेपरेशन करेंगे चार्जेस का और फिर अर्थिंग करेंगे और वो बॉडी चार्ज हो जाएगी।
Don't forget to subscribe to our channel. You can also register for free at deltastep.com to get all learning resources as per ICSE, CBSE, IB, Cambridge, or any other curriculum. Over 5,000 amazing lectures across maths, science, English, and social science. Our unique interactive video technology keeps you engaged, and our iDictionary feature allows you to quickly revise any concept. Master each topic at your own pace with our adaptive practice technology and 1 million plus questions. Get instant answers and detailed solutions. Be exam ready by taking unlimited mock tests. Performance analysis along with actionable feedback. Personal tutors to resolve your slightest of doubts. That's not all. You also get amazing prizes like PlayStations, iPads, watches, and many more, along with certificates through our Earn As You Learn program. So at deltastep.com, learning is not just fun and easy, it's rewarding too. So register for free now.